नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो Pro Kabaddi लीग का पैंसठवां मुकाबला खेले जाने वाला है, जो कि खेला जाएगा यूपी योद्धाज और दोस्तों तमिल थालावाज के बीच में। इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों दोनों ही टीमें पूरे टूर्नामेंट की लूजर टीमें हैं, तो आपके लिए मैच रिस्की हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, रिस्की हो सकता है क्योंकि एक टीम दसवें नंबर पर है और एक टीम है ग्यारहवें नंबर पर, तो आपके लिए थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चलिएगा। और हम बात करेंगे दोस्तों आज के मुकाबले में ग्रैंड लीग की बेस्ट चॉइस कौन रहने वाला है और स्मॉल लीग की बेस्ट चॉइस बेस्ट चॉइस कौन रहने वाला है। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक करने के आपको पैसे नहीं देने पड़ते हैं, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। हम बात करेंगे दोस्तों, जिन भाइयों ने भी हमारे ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए सभी मुकाबलों में फ्री गिव अवे प्रोवाइड करा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, फ्री गिव अवे आपके लिए वहीं पर मिलने वाला है। आफ्टर टॉस स्टार्टिंग सेवन के अपडेट वहीं पर मिलने वाली है और small league plus grand league का बेस्ट कॉम्बिनेशन भी आपके लिए हमारे Telegram चैनल पर ही मिलने वाला है, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें और लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों जो आ, हमारे मित्र दूसरी एप्लीकेशन पर आ, दोस्तों हाई एंट्री फीस देकर खेल रहे हैं ना, वो MYFAB11 डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए Raj one two three Raj one two three code जरूर डालना है। जैसे ही आप कोड डालोगे हमारी तरफ से आपके लिए आ, दोस्तों स्पेशल कस्टमर बन जाओगे और हमारी तरफ से आपके लिए स्पेशल ऑफर भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आप जरूर दोस्तों आ, एक कोड डालिएगा और साथ में आप एंट्री फीस में अंतर देखिएगा, सत्तावन सौ पचास तो छप्पन सौ उनचास, सौ रुपये का अंतर है। यहाँ पर अट्ठाईस सौ पचहत्तर तो यहाँ पर दोस्तों सत्ताईस सौ उनचास, लगभग एक सौ पच्चीस रुपये का अंतर है। उनतीस सौ निन्यानवे तो आप यहाँ पर देखोगे सत्ताईस सौ उनचास, लगभग ढाई सौ रुपए का अंतर है। तो आप समझ सकते हो कितनी कम एंट्री फीस हम ले रहे हैं आपसे, जीएसटी आने के बाद भी, और आपकी जीएसटी हम दे रहे हैं। तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपके लिए यूपी की टीम के बारे में। यूपी के दोस्तों डिफेंस का और इनके सामने रहेगा पटना का अटैक। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो आप देखोगे लगभग 80 परसेंट रेड यहाँ पर आने वाली हैं और मात्र 20 परसेंट रेड यहाँ पर आएंगी। अब इस साइड से रेडिंग कौन कौन करेगा, आपके लिए हिमांशु नरवाल है, नरेंद्र कंडोला है, इंपोर्टेंट प्लेयर हैं। लगभग इस साइड से जो रेड डालेंगे ना 80 से 90 परसेंट दोस्तों यही डालेंगे और हिमांशु यदि खेलेंगे तो कुछ आपके लिए 2 से 5 परसेंट ए डालेंगे। और दोस्तों हिमांशु और हिमांशु नरवाल यदि दोस्तों ये तो खेलेंगे और हिमांशु नरवाल भी आपके लगभग 3, 4, 5 या 5 7 परसेंट रेट डालती हुई नजर आ जाएंगे। इस साइड का सिनेरियो ये रहने वाला है। किसी भाई ने हमारे ने कमेंट किया था कि सर आप इंडिविजुअल प्लेयर की भी बताइएगा कि कितने परसेंट रेट डालेगा। तो ए प्लेयर ज़्यादा दोस्तों ए सेक्शन ज़्यादा क्राउडेड रहने वाला है इस साइड वाला, तो इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देखिएगा कि यहाँ पर क्या रहने वाला है, क्या सिनेरियो बनेगा। यहाँ पर आप देखोगे आ, आ, <clears throat> गंगा गोंडवा और नीतीश कुमार की फर्स्ट चेन रहने वाली है। तो इस चेन को ज़्यादा चांसेस रहेगा दोस्तों टैकल करने का, और क्योंकि इस साइड ज़्यादा क्राउडेड एरिया रहने वाला है तो इस साइड इनको ज़्यादा चांसेस रहेगा। यहाँ पर फर्स्ट चेन में हमारे गंगा हो गए और गंगा के साथ रहेंगे नीतीश। अब दोस्तों आ, सोलो प्लेयर सोलो प्लेयर में हमारे प्रदीप नरवाल उम्मीद के मुताबिक नहीं खेले दोस्तों। एक आ, प्लेयर को तो बाहर कर रखा है अभी, जो कि इंपॉर्टेंट प्लेयर हुआ करता था यूपी का, लेकिन ये भी उम्मीद के मुताबिक नहीं खेले। प्लेयर अच्छे हैं, हालांकि लास्ट के एक दो मैच में अच्छा खेले हैं, तो सोलो प्लेयर रहेंगे। फिर हमारे लाइट राइट कवर और लेफ्ट कवर रहेंगे। राइट कवर में हमारे दोस्तों रहेंगे आंसू और लेफ्ट कवर में रहेंगे दोस्तों हमारे गुरदीप, तो ये दोनों रहेंगे दोस्तों। उसके बाद जो लास्ट चेन रहेगी वो अनिल कुमार की और सुमित की रहेगी। ये हो गए हमारे अनिल कुमार और ये हो गए हमारे सुमित कुमार। अब देखिएगा यहाँ पर लगभग 80 परसेंट रेड आएगी, तो सबसे पहले नीतीश कुमार और गोंडवा से होकर इन्हें गुजरना होगा। यदि इस साइड अटैक करेंगे दोस्तों और ज़्यादा अंदर तक जाने की कोशिश करेंगे यहाँ तक, तो ये भी टैकल कर सकते हैं। और थोड़ा यदि ये थोड़े एडवांस खेले सुमित और अनिल कुमार, तो एडवांस आकर दोस्तों ये भी यहाँ पर इन्हें टैकल कर सकते हैं। और आपने देखा होगा एक कॉर्नर भी ऑलमोस्ट आ ही जाता है, तो कुछ ऐसी कहानी रहेगी। यदि ये ज़्यादा अंदर जाएंगे तो दोस्तों ये दोनों कॉर्नर अटैक करेंगे, और यदि ये थोड़ा बोनस के चक्कर में या ज़्यादा लालच में नहीं आते ना, तो यहाँ पर खेलेंगे और इन दोनों के लिए ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे, नीतीश कुमार और गंगा गोंडवा को। फिर आप देखोगे आशु सिंह और गुरदीप गुरदीप इनके सामने तो लगभग सभी रेडें रहेंगी ही रहेंगी। जी हाँ दोस्तों, सभी जो रेडें रहेंगी ना इनके सामने ही रहने वाली हैं, ज़्यादातर रेडें इनके सामने ही आएंगी, जो कि हमारे रहने वाले हैं दोस्तों। आपने देखो लेफ्ट कवर और राइट कवर, लेफ्ट कवर में हमारे आंसू रहेंगे, सॉरी राइट कवर में और लेफ्ट कवर में गुरदीप। तो इनके सामने जो भी रेड डालेगा प्लेयर वो इनके सामने ही डालेगा। और दोस्तों इनको चांसेस ज़्यादा बनता है टैकल करने का, लेकिन इतना ही ज़्यादा इनके पास रिस्क भी रहती है दोस्तों आउट होने की। जी हाँ दोस्तों, आउट होने की भी रिस्क रहती है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाएंगे, लेकिन याद रखिएगा थोड़ा सा रिस्क जरूर इनके साथ आपके लिए लेकर चलना पड़ेगा। उसके बाद यदि आप देखोगे लास्ट चेन रहेगी हमारी अनिल कुमार, और अनिल कुमार के साथ रहेंगे सुमित। यहाँ पर दोस्तों मैंने बताया यदि इस साइड ज़्यादा जाता है या मान लीजिए इस कॉर्नर पर ज़्यादा जाता है ना, ये यदि एडवांस आते हैं, हाँ हालांकि अटैक करते हैं, आ, सुमित अटैक करते हैं, अनिल कुमार भी ठीक ठाक अटैक करते हैं, आ, दोस्तों ये अटैक करेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा <clears throat> इनके लिए थोड़ा सा चांसेस बढ़ेगा दोस्तों, इनके लिए थोड़ा सा चांसेस बढ़ेगा, तो आपके लिए एक कॉर्नर भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आ, अनिल कुमार की जगह दूसरे प्लेयर जो कि इनके मेन रेडर हुआ करते थे दोस्तों, आ, सुरेंद्र गिल, यदि वो खेलेंगे तो उसके बारे में भी अपडेट मैं Telegram पर करूंगा, आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो एक कुछ इस कॉर्नर की कहानी रहने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों जो कि लगभग ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट रेड होने वाली है इस कॉर्नर पर। इसमें कौन रहेगा दोस्तों, हमारे नितिन कुमार रहेंगे, जतिन कुमार रहेंगे और लक्ष्मण रहेंगे। अब ये तीनों रहेंगे और ये तीनों मिलकर लगभग ट्वेंटी परसेंट रेड करेंगे। इनमें से यदि नितिन कुमार खेले ना तो सबसे ज्यादा रेड नितिन कुमार ही करने वाले हैं इस कॉर्नर पर, लगभग दस से पंद्रह परसेंट। और दोस्तों ये दोनों पूरे दोनों दोनों ही मिलकर लगभग पांच परसेंट रेड करेंगे, जतिन कुमार और लक्ष्मण। तो इस कॉर्नर का ये हाल रहने वाला है। अब हम बात करेंगे इस कॉर्नर की चेन के बारे में। तो अनिल कुमार रहेंगे, अनिल कुमार के साथ रहेंगे सुमित, ये दोनों रहेंगे। फिर सोलो प्लेयर रहेगा हमारा। सोलो प्लेयर के बाद आप देखोगे तो गुरदीप और आशु सिंह रहेंगे। ये हमारे गुरदीप हो गए और गुरदीप के साथ हो गए आशु सिंह। फिर आप देखोगे तो गंगा गोंडवा और नीतीश कुमार, गंगा गोंडवा और हो गए हमारे नीतीश कुमार। दोस्तों ये रहेंगे हमारे। अब आप देखोगे यहाँ पर तो यहाँ पर से रेड आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से रेड आने वाली है, यहाँ से रेड आने वाली है। तो आप देखिएगा नितिन और जतिन, इसमें इंपोर्टेंट ज़्यादा दोस्तों मेरे हिसाब से नितिन हो जाते हैं, ए रेड डालेंगे और इन पर अनिल कुमार और दोस्तों हमारे आ, सुमित कुमार अटैक करने वाले हैं। अनिल कुमार की जगह चेंजेस हो सकता है या सुमित कुमार के, उसके बारे में अपडेट मैं Telegram पर करूंगा, क्योंकि नितिन भी इतने अच्छे नहीं है, जतिन भी और लक्ष्मण भी इतने अच्छे मतलब आ, परिपूर्ण रेडर नहीं है, ना ही इतना अच्छा फॉर्म चल रहा है दोस्तों। दोनों ही टीमों का हालांकि फॉर्म नहीं चल रहा है, लेकिन दोस्तों ये अटैक यहाँ पर कर सकते हैं गिल और ये मिलकर, यदि अनिल कुमार की जगह गिल खेलते हैं तो आ, इनके तो सामने रहने वाला है प्रदीप नरवाल का काम सिर्फ इतना रहेगा दोस्तों, ये अटैक बहुत कम करेगा, अटैक बहुत कम करेगा प्रदीप नरवाल, लेकिन याद रखिएगा टैकल करने में सबका साथ ये देने वाला है और आ, दोस्तों साथ में ये रेडिंग करने वाला है, तो इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो जाएंगे प्रदीप नरवाल। उसके बाद आप देखोगे आंसू और गुरदीप इनके तो सामने रहने वाली है और इनको चांसेस भी थोड़े से ज्यादा मिलने वाले हैं, लेकिन अब ये कितने अटेम्प्ट करते हैं वो इंपोर्टेंट रहेगा। कल मुंबई ने बहुत अच्छा किया था, आपने एक मुकाबले देखा हो ना मुंबई का, उनके जो मेन प्लेयर थे ना उन्हें बाहर बैठा दिया था, क्योंकि वो जल्दी जल्दी पाजी वो सरदार जी को बाहर बैठा दिया जगह, क्योंकि वो जल्दी जल्दी ज्यादा अटेम्प्ट कर रहे थे और आउट हो रहे थे, जबकि टीम के कैप्टन थे दोस्तों, तो उन्हें भी बाहर बैठा दिया गया। तो सोचिएगा कि Kabaddi गेम बहुत अच्छा गेम है। उसके बाद आप देखोगे गंगा गोंडवा और नीतीश कुमार, इनके पास इस कॉर्नर पर ज्यादा रहेगा, लेकिन इस कॉर्नर पर थोड़ा एडवांस आएंगे ना तब ज्यादा चांसेस इनको मिलने वाला है। तो कुछ एक इस कॉर्नर का सिनेरियो रहने वाला है। अब हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके लिए तमिल के डिफेंस और यूपी के अटैक के बारे में। तो नरवाल, जैसा कि मैंने बताया था कि नरवाल इस साइड से रेडिंग करेंगे और दोस्तों बहुत ज़्यादा रेडिंग डालने वाले हैं। इस टीम की लगभग 90 परसेंट रेड डालेंगे अपनी टीम की ओर से। इनका अटैक रहने वाला है। विजय मलिक हैं और विजय मलिक के बाद चौधरी यदि खेलते हैं तो चौधरी डालेंगे और चौधरी डालेंगे दो से पाँच परसेंट और नरवाल यहाँ पर लगभग नाइन्टी परसेंट रेड अपनी टीम की तरफ से डालने वाले हैं। तो सेवेंटी फाइव परसेंट दोस्तों भीड़ भाड़ इसी कॉर्नर पर रहने वाली है।
अब इस कॉर्नर पर हम देख लेते हैं दोस्तों कि क्या सिनेरियो रहने वाला है। तो सबसे पहले आप देखोगे अजिंक्य पवार और सागर, अजिंक्य पवार और हो गए हमारे सागर, इनकी चेन रहने वाली है, दोनों के दोनों इंपोर्टेंट हैं, नोट कर लीजिएगा। फिर प्लेयर रहेगा दोस्तों सोलो प्लेयर, सोलो प्लेयर में हमारे नरेंद्र रहेंगे। जैसा कि मैंने बताया था कि नरेंद्र कंडोला आपके लिए इंपोर्टेंट प्लेयर है क्योंकि मेन रेडर है अपनी टीम की तरफ से, तो नरेंद्र हो गए। फिर आप देखोगे आ, जो अगली चेन रहेगी राइट कवर और लेफ्ट कवर की, इसमें से एम अभिषेक और मोहित मोहित हो जाएंगे। आ, ये हो गए हमारे एम अभिषेक और इनके साथ हो गए हमारे आ, मोहित और अभिषेक हो गए। अब फिर देखोगे आप आ, नितिन सिंह और साहिल गुलिया, ये दोनों के दोनों इंपोर्टेंट हैं। साहिल गुलिया मेरे हिसाब से थोड़े ज़्यादा इंपोर्टेंट है, ये नितिन सिंह हो गए और ये दोस्तों ये हो गए हमारे साहिल गुलिया। अब देखिएगा इस साइड से 75% रेड आने वाली है और जिस आ, इन 75% में भी 90% रेड आपके लिए नरवाल डालने वाला है। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चलिएगा। विजय मलिक भी डालेगा 10 से 15%, लेकिन 80 से 90% आपके लिए नरवाल रेड डालने वाले हैं। यहाँ पर आ, सागर को और अजिंक्य को ज़्यादा चांसेस रहेगा, इनमें से सागर को भी ज़्यादा चांस रहेगा क्योंकि सागर थोड़ा ब्लाइंड पोजीशन में आएगा। और दोस्तों ये आपने देखा होगा कि अटैक बहुत अच्छा करते हैं, सागर भी अच्छा अटैक करते हैं और अजिंक्य भी अटैक अच्छा करते हैं, लेकिन सामने नरवाल भी बहुत अच्छा, प्रदीप नरवाल भी बहुत अच्छा प्लेयर है, तो वहां पर थोड़ी सी समस्या इनको भी हो सकती है। लेकिन यदि ये टैकल करने में सफल हो गए ना तो आपके लिए रेडर को भी आउट कर सकते हैं। तो ये कुछ रहने वाला है। फिर सोलो प्लेयर, सोलो प्लेयर क्या तो मैंने आपके लिए रोल बता ही दिया है, सिर्फ साथ देना रहता है, उसका मेन काम रहता है रेड डालना, तो उसको भूल जाइएगा। फिर डायरेक्ट दोस्तों राइट कवर और लेफ्ट कवर के सामने ही रहने वाली है, यहाँ पर सामने रहेंगे ना राइट कवर और लेफ्ट कवर के, तो इसमें मोहित और अभिषेक, इनमें से दोस्तों मोहित और अभिषेक दोनों ही बहुत अच्छे प्लेयर हैं। अब देखते हैं कितना ये अटैक करते हैं। यदि आपके लिए एडवांस जाना है तो थोड़ा दोस्तों अटैक भी एडवांस ही करना पड़ेगा, यदि आपके लिए ज़्यादा पॉइंट चाहिए तो थोड़ा सा अटैक भी एडवांस ही करना पड़ेगा। तो ये दोनों आपके लिए इंपोर्टेंट हो जाते हैं। और लास्ट में रहेगा नितिन सिंह और साहिल गुलिया। दोस्तों साहिल गुलिया प्लेयर बहुत अच्छे हैं, लेकिन मानिएगा रेडर यदि इस साइड जाएगा ना तब ये थोड़ा एडवांस जाकर, जी हाँ दोस्तों रेडर इस साइड जाएगा ना तब ये थोड़ा एडवांस जाकर इन पर अटैक करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों तब ये जाकर इस पर अटैक करेंगे और आपके लिए पॉइंट दे सकते हैं। साहिल गुलिया की तरफ आप देखोगे तो मात्र 25% रेड ही होने वाली है। इस वजह से बोल रहा हूं कि साहिल गुलिया प्लेयर इंपोर्टेंट है, लेकिन इनकी साइड खेल कम होने वाला है। जी हाँ दोस्तों इनकी साइड खेल इस कॉर्नर पर थोड़ा सा ज्यादा होगा, जैसा कि मुझे अनुमान है। तो कुछ ऐसा दोस्तों इस कॉर्नर का सिनेरियो रहने वाला है। आप देखिएगा दोस्तों इस कॉर्नर का सिनेरियो, इस कॉर्नर में आप देखोगे तो आपको रेड करते हुए नजर आ जाएंगे ज्यादा सुरेंद्र गिल यदि खेलेंगे तो सुरेंद्र गिल प्लेयर बहुत अच्छे हैं, मैंने बता ही दिया है कहां पर खेलेंगे। उसके बाद अनिल कुमार और दोस्तों गंगा गोंडबा आपके लिए एक खेलने वाले हैं। गंगा गोंडबा बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि टैकल भी अच्छा करते हैं। लास्ट सीजन में तो अच्छा कर रहे थे, इस सीजन में तो भले ही दोस्तों इतना कुछ नहीं किया हो। यहाँ पर आप देखोगे फर्स्ट चेन कौन की रहने वाली है, नितिन सिंह और नितिन सिंह के साथ रहेंगे साहिल गुलिया। साहिल गुलिया इंपोर्टेंट है दोस्तों, इस बात को ध्यान में रखकर आप चल लीजिएगा। फिर आप देखोगे तो इस साइड आपके लिए सोलो प्लेयर रहेगा। सोलो प्लेयर के बाद आप फिर देखोगे तो आपके लिए मोहित और एम अभिषेक रहेंगे, आ, एम अभिषेक रहेंगे। और उसके बाद जो दोस्तों लास्ट चेन रहेगी ना आ, आपके लिए अजिंक्य पवार और सागर की, सागर और अजिंक्य पवार की ये चेन आपके लिए काफ़ी इंपोर्टेंट रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अजिंक्य पवार और सागर की चेन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपोर्टेंट रहेगी। ये अजिंक्य पवार और सागर की चेन हो गई, क्योंकि इस साइड ज़्यादा खेल होने वाला है। अब इस साइड आप देखिएगा, यहाँ पर नरेंद्र हो गए हमारे, जो कि मेन रेडर हैं और इंपोर्टेंट प्लेयर हैं, जैसा कि मैंने आपके लिए बताया था। अब आप देखोगे ना तो इस कॉर्नर पर क्या होगा कि यहाँ पर सुरेंद्र और अनिल और आ, दोस्तों गंगा गौड़ आपके लिए अटैक करने वाले हैं। तो सबसे पहले साहिल गुलिया से भिड़ना होगा, जो कि अच्छे प्लेयर हैं और इंपोर्टेंट प्लेयर हैं, आपके लिए बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ पर पॉइंट ये कर कर दे सकते हैं। उसके बाद आप देखोगे नितिन सिंह, आ, नितिन सिंह भी अच्छे प्लेयर हैं। तो दोस्तों ये आ, दोनों ही अब एक दूसरे का कितना साथ देते हैं और दोस्तों इनमें कितना कोऑर्डिनेशन, क्योंकि एक प्लेयर कोई भी अकेला नहीं पकड़ता किसी भी रेडर को, वो सिर्फ पहले अटैक करता है, बाद बाकी पूरी टीम को साथ देना होता है। तो आपके लिए यहाँ पर अटैक होने वाला है। फिर सोलो प्लेयर का रोल तो मैंने बता ही दिया है, यदि ये पकड़ते हैं तो इनका साथ देगा, ये पकड़ती है चेन तो इसका साथ देगा, और जे वाली चेन पकड़ती है तो इसका साथ देगा। अब दोस्तों मोहित और एम अभिषेक के तो बिल्कुल सामने रहने वाले हैं और इनके पास ज़्यादा चांसेस भी हैं, क्योंकि इनके सामने ही दोस्तों रेडिंग होने वाली है। चाहे रेडर इस साइड जाए तब भी दोस्तों इनको एडवांस मिलने वाला है, ज़्यादा चांस मिलेगी, और चाहे रेडर इस साइड आए तब भी इनको चांसेस मिलने वाले हैं। बस इनका देखना पड़ेगा कि ये अटैक कितना करते हैं। उसके बाद देखोगे आप अजिंक्य पवार और सागर रहने वाले हैं। ये अजिंक्य पवार और सागर रहेंगे दोस्तों, तो आपके लिए इनको थोड़ा एडवांस जाना पड़ेगा, लेकिन इनके ही सेक्शन में इतनी ज़्यादा क्राउड है, यदि ये पॉइंट देंगे तो दोस्तों इसी आ, इसी तरफ से दे सकते हैं, मतलब आ, लेफ्ट रेडर को आ, मारकर ही दोस्तों, ये लेफ्ट रेडर को आउट कर कर ही ये पॉइंट दे सकते हैं। तो दोस्तों इनको थोड़ा एडवांस ज़्यादा खेलने की जरूरत नहीं, बस अपना छोर बचाने की इनको जरूरत है दोस्तों। तो ये दोनों ही कॉर्नर का और दोनों ही टीमों का एनालिसिस हुआ। अब हम बात करेंगे जो एक कॉम्बिनेशन हमने आपके लिए रेडी किया है, और याद रखिएगा जो भी फाइनल कॉम्बिनेशन आएगा वो आपके लिए टेलीग्राम पर मैं प्रोवाइड करा दूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों ये मैंने आपके लिए रेडी कर कर रखा है, जहां पर मैंने नरवाल को ट्राई किया है, सुरेंद्र गिल यदि खेलते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर ये हो जाएंगे, क्योंकि ये डिफेंडर भी थोड़े ठीक ठाक हैं अभी, भले ही दोस्तों इस सीजन में इतना अच्छा फॉर्म इनका ना रहा हो। उसके बाद देखोगे आप पवार हैं, फिर गुरदीप को मैंने ट्राई किया है जो कि दोस्तों बहुत अच्छे प्लेयर हैं, फिर गुलिया है जो कि दोस्तों आपके लिए रेड भी डालने वाले हैं थोड़ी बहुत, फिर सुमित हैं और सागर को। इन ये अभी मैंने कॉम्बिनेशन रेडी किया है, लेकिन याद रखिएगा जो भी फाइनल कॉम्बिनेशन आएगा वो मैं टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा आफ्टर टॉस, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।